Good morning student, this is your Hindi grammar class and today our topic is chapter eight KRIYA। आज हम करेंगे चैप्टर एट क्रिया। नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और वाक्यों को पढ़िए। सबसे पहले हम सुबह नींद से जागते हैं, उठकर हम नहाते हैं, कपड़े पहनते हैं, नाश्ता करके हम स्कूल जाते हैं, स्कूल जाकर हम पढ़ते हैं, खेलते हैं, बातें करते हैं। अब इन सभी वाक्यों को पढ़ने के बाद जो ये ब्लू ब्लू वर्ड्स हैं, उपयुक्त वाक्यों में जागते, नहाते, पहनते, जाते, पढ़ते, खेलते, करते आदि शब्द किसी न किसी कार्य को व्यक्त कर रहे हैं। इन सभी वाक्यों में आपको क्या पता चलता है कि हम कोई ना कोई काम कर रहे हैं, अतः ये सभी क्या हैं, क्रियाएं। तो अब क्वेश्चन क्या बनता है, क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। यानी किसी भी शब्द से अगर आपको कोई काम करना या होना, यानी ये पता लगे कि कोई काम किया जा रहा है या हो रहा है, उसे क्या कहते हैं हम, क्रिया। वाक्य बनाने में क्रिया का महत्व सबसे अधिक होता है। कोई भी वाक्य बनाने में क्रिया क्या करती है, एक उसका इम्पोर्टेंस रोल होता है। क्रिया क्रिया के बिना वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होता। बिना क्रिया के कोई भी अर्थ, जैसे कि घोड़ा घास, अर्जुन ने मछली की आंख पर निशाना। अब इन जब दोनों वाक्यों को पढ़ा हमने, तो इन वाक्यों को पढ़कर यह पता नहीं चलता कि क्या समझाया जा रहा है, क्योंकि इन वाक्यों के साथ क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ है। अब आपने जब ये पढ़ा तो घोड़ा घास कुछ नहीं समझ आया, अर्जुन ने मछली की आंख पर निशाना ये भी नहीं समझ। तो जब हम इनके साथ, अब हम इन वाक्यों के साथ क्रिया का प्रयोग करेंगे, जैसे घोड़ा घास खाता है, अर्जुन ने मछली की आंख पर निशाना लगाया। ठीक है, अब इससे क्या हो गया, स्पष्ट हो गया कि क्या काम हो रहा है। तो क्रिया लगाने से इन वाक्यों का अर्थ स्पष्ट हो जाता है। अब हम जान गए हैं कि क्रिया के बिना वाक्य अधूरा होता है, यानी कि जब तक आप किसी भी वर्ड, किसी भी सेंटेंस के साथ, वाक्य के साथ क्रिया नहीं लगाएंगे, तब तक स्पष्ट नहीं होता कि क्या काम हो रहा है। कुछ क्रिया शब्द, क्रिया कौन सी होती है? उठना, आना, नहाना, बहना, हंसना, बुलाना, गिराना, खरीदना, पढ़ना, बैठना, जाना, धोना, सहना, हंसाना, भागना, उठाना, बेचना, भूलना, रुकना, गाना, सोना, कहना, रोना, जागना, खिलाना, देना, लिखना, चलना, बजाना, खोना, रहना, रुलाना, सुलाना, पिलाना, लेना, मिटाना। यानी कि ये सारी क्या हैं, क्रिया वर्ड्स हैं। ये हर वाक्य में यूज़ की जाती हैं। उससे आपको क्या स्पष्ट होता है कि आपकी क्रिया हो रही है। ठीक है, तो अब आपने इसकी वर्कशीट सॉल्व करनी है, अच्छी अच्छी राइटिंग करनी है आपने। Thank you.